हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आज के सेशन में और मैं हूं आपका netwalabhaiya. हाँ जी, चले करते हैं आज की क्लास की शुरुआत। जैसे देखिए जी, हमारा सारा previousyearquestions का सीरीज जो है वो 10 दिन में 1000 क्वेश्चंस वाला खत्म हो गया था, सिर्फ एक बच गया था फाइनेंशियल मैनेजमेंट का, है ना। और आप लोगों का जो एग्जाम है स्पेशली कॉमर्स वाले का, वो जो है जी आ गया है 13 तारीख को, यानी कि 3 दिन अब बचे हैं। और इस 3 दिनों में बस आपको previousyearquestions जो कम से कम 22 और 23, ये 5 शिफ्ट के जो है ना, इसके जरूर लगा लीजिएगा, ज्यादा नहीं लगाइएगा तो। और उसके साथ साथ ये 4 दिन जो 3 दिन बचे हैं इसमें दम भर के रिवीजन करिए। कोई भी नया चीज करने की जरूरत नहीं है, कोई भी अलग तरीके से कुछ अगर बच गया, छोड़ दिया, रह गया, कुछ भी हो गया, वो करने की जरूरत नहीं है। अब जो आपने कर लिया है उसी को रिवाइज करते रहिए, है ना। और थोड़ी सी मैं बूस्टअप कर दे रहा हूं, आपकी एक लास्ट जो बची है, एक लगभग लगभग 30 से 35 क्वेश्चन होंगे, 30-31 क्वेश्चन के आसपास, तो वो आज मैं करा देता हूं। 2022 और 23 में जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं फाइनेंस के, वो सारा का सारा मैं कराने जा रहा हूं। तो चलिए शुरू करते हैं और फिर मिलेंगे आपको कब सर, अगले लास्ट मिनट टिप्स पे। नहीं, हाँ जी सर, चलिए आइएगा। देखिएगा जी, सबसे पहले काम क्या, आपको ये टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना है, जहां पे आपको ये नोट्स मिल जाएगा, है ना। और उससे फिर आप इजीली सारा जो नोट्स मैंने यही डाल दिया है, तो टोटल 20 यूनिट है, 20 यूनिट के 20 यूनिट के यहाँ पे आपका नोट्स डाला हुआ है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हर में 50 क्वेश्चन है। सिर्फ फाइनेंस का मैंने लास्ट टाइम था, आपका टाइम स्पेंड ज्यादा खराब ना हो इस वजह से मैंने 2022 और 23 के ही क्वेश्चन लिए हैं। तो चलिए, और कोई अभी भी दिक्कत आ रही है तो आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। चलिए ज्यादा लेट ना करते हुए चलते हैं क्वेश्चंस की ओर और, करते हैं क्या क्वेश्चंस। कह रहा value additivity principle implies in which one of the following methods of the capital budgeting। अब देखिए वैल्यू एडिशन का जो प्रिंसिपल है ना, वो नेट प्रेजेंट वैल्यू मेथड में बताया गया है, है ना, वहां हम वैल्यू एडिशन करते रहते हैं। तो आपका आंसर पहला का हो गया ये। चलिए दूसरा जो मेथड है, कह रहा था risk free rate is 6%, market risk premium is 9% and the beta of share, beta of share is 1.54, then what is the cost of equity। अब देखिए कॉस्ट ऑफ कैपिटल से आपको क्वेश्चन पूछा गया है और ये जो मेथड है इस मेथड को बोलते हैं कैपिटल एसेट प्राइसिंग मेथड। क्या बोलते हैं? CAPM, capital asset pricing method. इसका फॉर्मूला होता है cost of equity equal to RF plus beta RM minus RF। ठीक है, बात समझ में आई। तो इसको बोलते हैं आपका प्रीमियम, रिस्क प्रीमियम, है ना, और ये बोलते हैं रिस्क फ्री रेट। एक मिनट, इसको क्या बोलते हैं जी, रिस्क फ्री रेट। तो RF देखिए दिया हुआ है 6% है ना, प्लस बीटा दिया हुआ 1.54 और RM minus RF यानी कि आपका जो प्रीमियम है वो डायरेक्टली दे दिया है 9, इसमें करने की जरूरत नहीं है। तो 6 प्लस 1.5 15 9 आपका ये होता है 15 135 13 और 4 9 36, यानी कि ये आ जाएगा आपको 13.86। तो ये आ जाएगा कितना 19.86, ऑलमोस्ट 20% के आसपास। तो आंसर क्या हो जाएगा 20%। तो ये याद रखिएगा, फॉर्मूला किसका है, कॉस्ट ऑफ इक्विटी का, CAPM model, capital asset pricing model. चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड में चलें। बिल्कुल चलिए सर, क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कह रहा है देखिएगा जी। चलिए देखते हैं, आइए। कह रहा है tax on declared dividend is paid by whom. तो सर ये कंपनी पे करती है डिविडेंड का जो भी पेमेंट क्या बोलता है टैक्स, है ना जी। चलिए नेक्स्ट चले, क्वेश्चन नंबर 4 में क्या कह रहा है देखिएगा। कह रहा है which one of the following factor determine the requirements of working capital of a firm. तो requirements of working capital of a firm क्या होगा जी? तो सबसे नेचर ऑफ बिजनेस, हाँ बिजनेस ऑफ नेचर डिपेंड करता है, उसके हिसाब से वर्किंग कैपिटल हम देखेंगे। टेक्नोलॉजी या मैन्युफैक्चरिंग सर ये भी आपका क्या करता है डिपेंड करता है। मैनेजमेंट स्किल्स की वजह से नहीं, मैनेजमेंट स्किल्स की वजह से वर्किंग कैपिटल में कोई इधर उधर नहीं होता है। क्रेडिट पॉलिसी और मार्केट एंड डिमांड कंडीशंस, ये भी जरूरी है कि मार्केट और डिमांड का क्या कंडीशन चल रहा है, इस हिसाब से मेरा वर्किंग कैपिटल की जरूरत पड़ेगी। तो आपका ए बी और डी और ई ये आपका हो गया जी आंसर। आ जाइए, अब आया लीज पूछा है, थोड़ा सा मैं इसको बड़ा कर देना तो आपको इजी से दिखेगा, है ना, थोड़ा सा मैंने जल्दी करने के लिए ये काम कर दिया। आइए, तो सबसे पहला क्या, फाइनेंस लीज। फाइनेंस लीज बोला था लेसर, फाइनेंस लीज का क्या होगा, the lessor transfer substantially all the risk and reward incidental to the ownership of the assets to the lessee, यानी कि ए का 4 है ना। ऑपरेटिंग लीज, ऑपरेटिंग लीज क्या हो जाएगा, the lessor does not transfer all the risk and reward to the ownership of the asset. तो ऑपरेटिंग लीज वो जो पूरा रिस्क और रिवार्ड ट्रांसफर नहीं कर सकते हैं। सेल एंड लीज बैक का मतलब होता है कि आप क्या करते हैं, पहले सेल कर देते हैं और उसी लीज को वापस ले लेते हैं। तो lessee sells an asset for cash and prospective lessor then leases back to the some assets. तो ये वापस ले सकता है, डायरेक्ट लीज हो गया, the lessee and the owner of the equipment are two different entities. तो ए का 4, बी का थर्ड, सी का 2, डी का 1, यानी कि पहला नंबर आपका आंसर हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर 6 पे देखें। आइए क्वेश्चन नंबर 6 क्या कह रहा है, कह रहा है given below are two statement, दो स्टेटमेंट दिए गए हैं। The transaction exposure refers to the exchange gain or loss or occurring from the difference in the exchange rate at the beginning and the end of the accounting period. बिल्कुल बात सही, जो डिफरेंस एक्सचेंज रेट क्या है बिगिनिंग और एंड में, इसी को हम लोग ट्रांसलेशन एक्सपोजर कहते हैं। दूसरा transaction exposure refers to change in the value of firm caused by unexpected change in the exchange. नहीं, अनएक्सपेक्टेड चेंज नहीं, ये तो गलत बात है, यानी कि फर्स्ट सही और दूसरा गलत हो गया। चलिए ये हो गया पहला शिफ्ट का। दूसरा शिफ्ट का ये 4 मार्च 2023 में दूसरा शिफ्ट में क्या आया था क्वेश्चन, देखिए क्या कह रहा है, according to the traditional approach what is the effect to increase और decrease in the leverage in the valuation of firm. ये बात याद रखिएगा सर, जब हम कैपिटल स्ट्रक्चर की बात करते हैं ना तो ट्रेडिशनल अप्रोच ये कहता है कि पहले कुछ टाइम तक डेट को बढ़ाएंगे तो फर्म की वैल्यू बढ़ेगी और उसके बाद फिर क्या होगा, एक टाइम के बाद फर्म की वैल्यू खुद ही डिक्रीज होने लगेगी। तो आंसर हो गया 4, है ना, इंक्रीजेज फर्स्ट then decreases. चलिए क्वेश्चन नंबर 8 में चलते हैं, क्या कहता है ये देखते हैं। आइए क्या रहा है, the internal rate of return method offer which of the following advantage. IRR का एडवांटेज बोला है, तो कह रहा है it recognise the time value of money, बिल्कुल सही बात है। कह रहा है it is consistent with the shareholder profit maximization objective also, sir ये भी बात बिल्कुल सही है। कह रहा है it consider all cash flows occurring over the entire life of the project, sir ये भी बात बिल्कुल सही है। कह रहा है it generally gives the same acceptance rule as NPV method, हाँ बिल्कुल सही, एनपीवी की तरह ये काम करता है। कह रहा है it considers all and positive NPV over the entire life of project, नहीं ये बिल्कुल गलत बात है, है ना, ये क्या है, गलत बात है। तो आंसर क्या हो जाएगा, ए बी सी और डी। आइए क्वेश्चन नंबर 9 में चलते हैं। 9 में क्या है जी, 9 में क्वेश्चन बोल रहा है which of the following are the off balance sheet source of finance. Sir off balance sheet source of finance का क्या मतलब हुआ सर, इसका मतलब हुआ जो बैलेंस शीट में इंक्लूड नहीं होता है, है ना, नहीं दिखता है। तो देखिए सिक्योरिटाइजेशन होगा, ठीक है, फैक्टरिंग होगा, फॉरफेटिंग होगा, ऑपरेशनल लीज होगा, लेकिन क्रेडिट रेटिंग नहीं होगा, यानी कि ए बी सी डी, ये देखिए 4 है ना, ये देखिए। चलिए क्वेश्चन नंबर आपका चलते हैं 10 में। कह रहा है which one of the following factor influence the portfolio beta. अब पोर्टफोलियो बीटा को कौन कौन क्या करता है, इन्फ्लुएंस करता है, है ना। चलिए तो सबसे पहले क्या, सबसे पहले आपका पोर्टफोलियो साइज बिल्कुल सही, इन्वेस्टमेंट लॉन्गेविटी बिल्कुल सही सर, ट्रेडिंग वॉल्यूम सही है, रिटर्न इंटरवल वीकली और मंथली ये भी बिल्कुल सही है, लेकिन पोर्टफोलियो लेवरेज इसकी बात नहीं करता, यानी कि ए बी सी और डी आंसर। चलिए अब देखिए टाइप्स ऑफ बॉन्ड्स दिया गया और उसका डिस्क्रिप्शन दिया गया है। ये एक मिनट दिख रहा है आपको यहाँ, ठीक है। चलिए अब क्वेश्चन नंबर 11 क्या कह रहा है, टाइप्स ऑफ बॉन्ड दिया गया और उसका डिस्क्रिप्शन दिया गया। तो कह रहा है यूरो बॉन्ड्स। यूरो बॉन्ड्स का मतलब होता है when the bonds issued a foreign company are denominated and in a currency other than the currency of the country where the bonds are issued, तो ये होता है यूरो बॉन्ड्स। ग्लोबल बॉन्ड्स का बोलते हैं आपका बॉन्ड्स सेम है, bond denominated in a foreign currency are offered for simultaneous placement in different countries. फिर सी का यांकी बॉन्ड्स बोलते हैं जो डिनोमिनेटेड हुआ यूएस डॉलर इशूड हुआ यूएसए में। सैमुराई बॉन्ड्स बोलते हैं sir bonds denominated in Japanese yen and issued in Japan. तो ए का थर्ड, बी का 2 है ना, ए का थर्ड, बी का 2, सी का 1 और डी का 4। चलो ये वाला।
क्वेश्चन नंबर 12 चलें सर, बिल्कुल चलिए क्वेश्चन नंबर 12 है ना, क्या कह रहा है देखिएगा, कह रहा है arrange the following logical sequence of international arbitrage और ऑपरेशन। इंटरनेशनल आर्बिट्रेज ऑपरेशन की बात कर रहा है, बोल रहा है सीक्वेंस में इसको काम करके बता दो। तो सबसे पहले क्या आइडेंटिफाई करेंगे अपॉर्चुनिटी को, बिल्कुल सही, उसका रिव्यू करेंगे ट्रांजैक्शन कॉस्ट को, बिल्कुल सही, फिर परचेज करेंगे एसेट को और उस बेस पर हम क्या करेंगे सेल कर देंगे और तब जाके पॉकेट the profit देखेंगे प्रॉफिट कितना हुआ, तो यानी कि ACBED आ गया फर्स्ट नंबर। चलिए अब क्या कह रहा है, कह रहा है risk management process follow the following steps with the logical sequence. Risk management process को बताना है कि भाई कौन सा सीक्वेंस फॉलो करता है। तो सबसे पहले क्या, सिलेक्शन ऑफ अप्रोप्रिएट रिस्क, नहीं सर पहले आइडेंटिफाई करना होगा, तो identification of the risk variable B, उसके बाद क्या हो जाएगा सी, मतलब सी क्या, determination of frequency and severity of risk, ठीक है, आ जाइए। फिर हो गया A, selection of appropriate risk model of analysis, है ना, और उस बेसिस पर ई यानी कि application of suitable risk instrument, और तब जाके feedback on the risk management process. तो B C A E D यानी कि एक ही बार में पता चल गया था कि सबसे पहले बी था, तो आइडेंटिफाई कर लेंगे रिस्क को तो काम मेरा बन जाएगा। अब आइए 2022 का पहला शिफ्ट कॉमर्स का, है ना, क्या कह रहा है ध्यान से पढ़िएगा। आइए कह रहा है in the comparison to the domestic equity investment foreign equity investment would be preferred if it offers in which of the following situations। तो higher dividend yield, higher rate of capital appreciation, क्या ये बात सही है? बिल्कुल सही है, जितना ज्यादा डिविडेंड होगा उतना ज्यादा कैपिटल का एप्रिसिएशन मिलेगा, तो ये बात बिल्कुल सही है। चलिए दूसरा देखें, कह रहा है the potential that the firm consolidated financial statement be affected as a result of the exchange rate is called. Sir इसको बोलते हैं ट्रांसलेशन एक्सपोजर, है ना, ट्रांसलेशन। ये देखिए इसका तीनों का फर्क समझ लीजिए, थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा दिया हुआ है। ट्रांसलेशन एक्सपोजर जो आपका एक्सचेंज रेट को चेंज के बिहाफ में, उसके बाद बोलता है operating exposure change in the expected future cash flows arising from the unexpected change, तो अनएक्सपेक्टेड चेंज की वजह से इसको बोलते हैं इकोनॉमिक या ऑपरेटिंग एक्सपोजर। और ये बोलता है impact of setting outstanding obligation entered into before exchange in exchange rates but to be settled after the exchange rate, तो इसको बोलते हैं जी ट्रांजैक्शन एक्सपोजर। ये आप देख लीजिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर आप 16 में चलते हैं। कह रहा है which one of the following is a method of converting non productive inactive into productive asset by selling receivables to a company that specialize their in their collection and administration. Sir इसको बोलते हैं फॉरफेटिंग, क्या बोलते हैं इसको, सॉरी फैक्टरिंग, फॉरफेटिंग बोल रहा हूं, फैक्टरिंग। चलिए नेक्स्ट चलें। हाँ जी सर, अब क्या बोल रहा है, in which of the following affect the pricing currency option. Pricing currency option को अफेक्ट करता है, कौन कौन सा बताइएगा जी। चलिए spot rate, export exchange rate करता है, एक्साइज रेट करता है, बिल्कुल सही बात है, है ना। फॉरेन रिस्क फ्री रेट करता है सर, टाइम टू एक्सपायरेशन भी करता है ये, लेकिन डोमेस्टिक रिस्क एडजस्ट रेट नहीं करता है। तो ए बी सी और ई यानी कि आपका थर्ड नंबर। ये देखिए करेंसी ऑप्शंस का क्या मतलब हुआ कि दो पार्टीज के बीच में, बायर और सेलर के बीच में क्या होता है कि बायर परचेज का और परचेज या सेल करने का राइट देता है, है ना, Right to buy and sell, ठीक है, इसको ध्यान में रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 18 क्या कह रहा है, rearrange the steps followed in the evaluating and investment proposal using NPV method. NPV method है, हाँ जी सर, एनपीवी मेथड में क्या बोल रहा है कि इन्वेस्टमेंट प्रपोजल मिला है, आप उसको कैसे स्टेप्स फॉलो करेंगे। आइए तो सबसे पहले हम फोरकास्ट करेंगे कैश फ्लो का, फिर उस बेस पर हम आइडेंटिफाई करेंगे कि क्या डिस्काउंट रेट है, और फिर तब जाके हम देखेंगे, कैलकुलेट करेंगे present value of cash inflows, और तब जाके हम कंप्यूट करेंगे नेट प्रेजेंट वैल्यू और रैंक करेंगे कि कौन सा रैंक में एनपीवी ये करता है। तो CBAED यानी कि थर्ड नंबर आंसर। चलिए अब चलें सेकंड कॉमर्स का सेकंड शिफ्ट है, यानी सॉरी फर्स्ट शिफ्ट है 29 सितंबर का, यानी कि दूसरा एग्जाम जो हुआ था। Portfolio approach to investing the primarily focused which of the following, तो सर इसको बोलते हैं रिस्क ऑप्टिमाइजेशन। क्या बोलते हैं? Risk optimisation. चलिए कह रहा है as per the which of the following approaches a firm finances the part of its permanent working capital with a short term financing. Permanent working capital को शॉर्ट टर्म फाइनेंस कर रहा है, इसको अग्रेसिव अप्रोच बोलते हैं। और अगर यही चीज आपका मैचिंग अप्रोच हुआ तो सर ये परमानेंट को परमानेंट वर्किंग कैपिटल, एक मिनट क्या हो रहा है ये, अरे यार एक मिनट, एक मिनट थोड़ा सा, ये देखिएगा, परमानेंट वर्किंग कैपिटल जो है ये लॉन्ग टर्म से जाएगा और शॉर्ट, ये शॉर्ट टर्म वर्किंग कैपिटल ना, ये शॉर्ट टर्म से जाएगा, सॉरी ये शॉर्ट टर्म नहीं, इसको टेम्पररी बोलिए, टेम्पररी वर्किंग कैपिटल है ना, टेम्पररी इसमें जाएगा, तो इसको मैचिंग अप्रोच। कंजर्वेटिव में क्या होता है, जस्ट अपोजिट होता है कि लॉन्ग टर्म को शॉर्ट टर्म से दे रहे हैं या फिर परमानेंट को शॉर्ट टर्म से दे रहे हैं और आपका लॉन्ग टर्म को ही आपका लॉन्ग टर्म से दे रहे हैं, तो दोनों का दोनों लॉन्ग टर्म से मिल रहा है। और एग्रेसिव अप्रोच में होता है कि आपका परमानेंट वर्किंग कैपिटल भी आपको शॉर्ट टर्म से मिल रहा है और टेम्पररी भी शॉर्ट टर्म से मिल रहा है, तो इसको बोलते हैं क्या, एग्रेसिव अप्रोच। ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है, ये पूछा जाता है। चलिए तो ये क्या हो गया, अग्रेसिव अप्रोच। नेक्स्ट चलें, आइए कह रहा है which one of the following approaches the capital structure pleads that debt financing initially increases the value of the firm, however the excess debt financing beyond a particular point reduce the value of firm. Sir ये तो इसी को तो ट्रेडिशनल अप्रोच बोलते हैं। अभी तो बताया था कि हम लोग <clears throat> capital structure की ट्रेडिशनल अप्रोच में ये कहते हैं कि एक सर्टेन टाइम तक आपका क्या करेगा, वैल्यू ऑफ फर्म बढ़ेगा डेप्ट को बढ़ाने की वजह से, लेकिन अगर उस पॉइंट के बाद बहुत ज्यादा डेप्ट बढ़ाएंगे तो फिर वो वैल्यू ऑफ फर्म क्या होगा, डिक्रीज करने लगेगा। तो यही तो बात है आपका ट्रेडिशनल अप्रोच।
चलिए क्वेश्चन नंबर 22 में चलें। आइए सर, करेक्ट currency depreciation in the Indian rupee in recent times has largely been attributed to. भाई साहब करेंसी डेप्रिसिएशन इंडियन रुपी में रिसेंट टाइम में किस वजह से हो रहा है? तो सर इसका एक है पोर्टफोलियो आउटफ्लो की वजह से और higher imports and debt service, ज्यादा से ज्यादा इंपोर्ट कर रहा है इस वजह से ये दिक्कत हो रहा था, यानी सी और ई आपका यही आंसर हो जाएगा। करिए कह रहा था MM hypothesis of the irrelevance of the dividend based on the which of the following critical assumptions. Modigliani hypothesis ने मैंने अजम्पशन दिया था, जो इररिलेवेंस मॉडल है डिविडेंड्स का, उसका अजम्पशंस बोल रहा है क्या क्या अजम्पशंस है और कौन सा अजम्पशंस नहीं है। ठीक है, तो बात चलिए आइए देखते हैं। क्या investor are able to forecast future prices dividend with certainty, ये बिल्कुल है। The firm has the given investment policy which does not change, ठीक है, ये भी बिल्कुल है। All financing is done through retained earning, sir ये बात इस पे नहीं है, ये तो रिलेवेंट के लिए, ये तो गलत हो गया। फिर there are no tax, बिल्कुल सही। परफेक्ट कैपिटल मार्केट्स है, बिल्कुल सही। ए बी डी और ई। चलिए 24 क्या कह रहा है? कह रहा है by switching a long term government bonds and investor acquires assertion और रीजन है। ठीक है, क्या कह रहा है? Investor acquires an asset whose price fluctuate, interest rate vary, बिल्कुल सही। कह रहा है bond price fall when the interest rate rise in the rise and rise when interest rate fall, ये बात सही है कि जब इंटरेस्ट रेट क्या करेगा, फॉल करेगा तो वो राइज, और ये जब राइज करेगा तो इंटरेस्ट रेट फॉल करेगा, तो ये और ये बिल्कुल सही है और करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है। आइए अब चलिए, कह रहा which of the following are key assumption of Gordon dividend model. Gordon dividend model का की अजम्पशंस क्या क्या है, है ना, क्या क्या बताइएगा जी। सर सबसे पहले के मोर देन BR, यानी ये बिल्कुल सही है। आर और के आर चेंजिंग नहीं सर, ये कांस्टेंट होता है, तो ये तो गलत हो गया। The firm is not all equity firm, ऐसा है क्या सर? ये भी गलत बात है, इक्विटी फर्म होता है। The firm has perpetual है, बिल्कुल सही है। The retention ratio once it has decided is constant, बिल्कुल सही है। तो ए डी और ई यानी कि फर्स्ट नंबर। चलिए क्वेश्चन नंबर 26 क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर 26 कह रहा है, हाँ असर्शन रीजन दिया गया है और उसको आपको मैच करना है। कह रहा capital structure is determined within the debt capacity of a company and it should not be exceeded, बिल्कुल सही बात है। कैपिटल स्ट्रक्चर डिटरमाइन होता है जितना डेट कैपेसिटी होता है किसका, कंपनी का, और उससे ज्यादा वो नहीं डिटरमाइन किया जा सकता है। रीजन क्या है? कह रहा debt capacity of a company depends on its liability to generate cash flows, it should generate cash enough to pay lenders fixed charges and principal sums. ये भी बात बिल्कुल सही कह रहा है, लेकिन देखो तो क्या दोनों का रिलेशन है क्या? सर बिल्कुल रिलेशन नहीं है, यानी कि ए और आर करेक्ट है और आर एक्सप्लेनेशन बिल्कुल नहीं है। चलिए ये हो गया। अब क्वेश्चन नंबर 27 कह रहा है prudent financial policy suggested by Marris hypothesis, किसके द्वारा?
Mary's hypothesis to the maximize balance growth to the firm is based on which of the following financial ratios। कौन कौन सा फाइनेंशियल रेशियो बेस्ड है? तो ये बेस्ड है डेट इक्विटी पे, लिक्विडिटी पे और रिटेंशन रेशियो पे, बी, डी और ई। चलिए कह रहा है from the following select the right option with reference to the working capital. Working capital के रेफरेंस में सही ऑप्शन चुनो, तो इसके लिए है trade off करेंगे plan in general the considered as appropriate financing strategy for working capital, ये बात बिल्कुल सही है। चलिए arrange the following steps for GDR issue. अब जीडीआर जो इशू, जीडीआर मतलब ग्लोबल डिपॉजिटरी रिसीट, ये होता है ना एडीआर और जीडीआर। एडीआर अमेरिका के लिए है, यूएसए के लिए, और जीडीआर ग्लोबल लेवल के लिए है। तो उसके लिए क्या करना है, कैसे इशू करना है, उसका आपको सीक्वेंस पूछा गया। तो आइए बताते हैं। सीक्वेंस बोला registration with prescribed authority, बिल्कुल सही। उसके बाद अप्रूवल लेना है उस अथॉरिटी से, बिल्कुल सही। फिर appointment and vesting the shares with the custodian, जो कस्टोडियन है उसके साथ वेस्ट करना है। फिर उसके बाद आपका क्या करो, जीडीआर अलॉटमेंट होगा, तब लिस्टिंग होगा जीडीआर, यानी कि आपका ऑप्शन हो गया जी ACBED, है ना, ये ऑप्शन हो गया। चलिए नेक्स्ट चलें, क्या spot sale of currency combined with a forward repurchase of the same currency is called forex, इसको फॉरेक्स बोलते हैं, फॉरेक्स स्वैप, है ना। चलिए नेक्स्ट चलें, आइए क्वेश्चन नंबर 31 क्या कह रहा है, कह रहा है which are the major factors that lead to capital rationing। तो सर कैपिटल राशनिंग का मतलब क्या होता है, ये बात बोला, बोला इम्परफेक्शन कैपिटल मार्केट, बिल्कुल सही। रिलक्टेंस है ना, reluctance to broaden the equity share base for the fear losing control, ये बिल्कुल बात सही। डिफिशियंसी, हाँ, इनएबिलिटी टू मैनेज, सर ये भी बात बिल्कुल सही है। कह रहा है deficiencies in the market information which might affect the availability of capital, ये बात बिल्कुल सही है, लेकिन जब डिफिशियंसी है तो एफिशिएंसी नहीं होगा, यानी कि ई गलत, तो ABCD answer. ले ये 31 क्वेश्चन, 31 क्वेश्चन आए हुए थे आपके 5 शिफ्ट में, 2022 के 3 शिफ्ट हुए थे उसमें, और 2023 में जो दिसंबर वाला इंक्लूड करके शिफ्ट था वो उसमें 2 शिफ्ट, ये 5 शिफ्ट में इतने क्वेश्चन आए थे। इसको कर लीजिएगा, उम्मीद है इससे आपको बहुत फायदा होगा और मजे से पढ़ते रहिए, है ना। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, और फिर एग्जाम के बाद फिर नया तैयार तरीके से एवरीडे क्लास शुरू भी करेंगे और पढ़ाई करेंगे, JRF achieve करेंगे, है ना जी। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you very much, जय हिंद।